जय माता दी। आप सभी का आपके अपने चैनल Astrofriend Anshu में स्वागत है। मैं डॉक्टर अंशु गुप्ता आज के इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ, क्या आप जानते हैं दीवार पर लगी घड़ी आपका पूरा जीवन बदल सकती है? अगर ये घड़ी सही दिशा में लगी हो तो आप अपने समय को अपने अनुसार बदल सकते हैं, और यदि यही घड़ी आपने किसी गलत दिशा में लगा दी है तो आपका पूरा जीवन अस्त व्यस्त हो जाता है। जीवन में परेशानियां उत्पन्न हो जाती हैं, पैसे का ठहराव नहीं रह पाता है, पैसा बहुत मुश्किलों से आता है या फिर इनकम से ज़्यादा खर्चा हो जाता है, कर्जे की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। क्या ऐसी स्थिति आपके साथ भी है? तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही लाभकारी साबित होगा। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके ऑल पे क्लिक करें। आपके घर में लगी दीवार घड़ी आपके जीवन को बदल सकती है। आप जानते हैं हमारा जीवन समय पर आधारित है। अगर हमारा जीवन अच्छा चल रहा है तो हमारा समय बहुत अच्छा है, और जब हमारा समय खराब हो जाता है तो हमारा जीवन परेशानियों से भर जाता है। और इसमें समय बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि पूरा जीवन समय पर ही निर्धारित है। अच्छा समय कब आएगा, मुझे आज इस समय ये काम ज़रूर करना है, इस समय तक ये काम पूरा हो जाना चाहिए। तो समय हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो जानते हैं कि दीवार घड़ी को हमें किन दिशाओं में लगाना चाहिए और किन दिशाओं में भूल कर भी नहीं लगाना चाहिए, जिससे हमारे जीवन में परेशानियां उत्पन्न हो जाएं। तो हमेशा दीवार घड़ी को आपने ईस्ट, नॉर्थ और वेस्ट की वॉल पर लगाना है, पर आपने साउथ की वॉल पर दीवार घड़ी को बिल्कुल भी नहीं लगाना है। साउथ यम की दिशा है, साउथ स्ट्रगल है। अगर आप साउथ में दीवार घड़ी लगाएंगे तो आपके जीवन में स्ट्रगल बढ़ जाएगा। जिस भी कार्य में है आप जॉब कर रहे हैं, आप व्यापार कर रहे हैं, उसमें स्ट्रगल बढ़ जाएगा, आपको कभी सफलता नहीं मिल पाएगी। परिवार में भी कोई भी कार्य आपका आसानी से नहीं होगा, बहुत परेशानियों के साथ काम होगा। पारिवारिक जीवन अस्त व्यस्त होगा, परिवार के लोगों की आपस में नहीं बनेगी। तो कभी भी दीवार घड़ी को साउथ डायरेक्शन में बिल्कुल भी ना लगाएँ। इसके अलावा जहाँ पे भी आप घड़ी लगा रहे हैं वो ईस्ट की डायरेक्शन है, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन है, नॉर्थ डायरेक्शन है, नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन है या वेस्ट डायरेक्शन है, आपको ध्यान रखना है कि आपको कभी भी दरवाजे के ऊपर घड़ी नहीं लगानी है। अगर आप दरवाजे के ऊपर घड़ी लगाएँगे उससे भी आपका पूरा जीवन प्रभावित रहेगा, आपके जीवन में ठहराव नहीं आएगा, कोई भी कार्य में कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। तो कभी भी दीवार घड़ी को दरवाजे के ऊपर ना लगाएँ। जहाँ पे भी आप घड़ी लगा रहे हैं उसके नीचे चौखट नहीं होनी चाहिए जिससे हम आना जाना उसके नीचे से कर सकें। हमेशा सिंगल दीवार पर ही घड़ी लगानी चाहिए। घड़ी हमेशा गोल या अंडाकार शेप में लगानी चाहिए। आजकल बहुत तरीके की घड़ियाँ मिल रही हैं, अलग-अलग तरह की शेप्स की घड़ियाँ आ रही हैं और हम सिर्फ वो देखने में सुंदर लग रही हैं, अट्रैक्टिव लग रही हैं, हम लाते हैं और किसी भी वॉल पर लगा देते हैं। आपको हमेशा ध्यान रखना है, समय हमेशा 360 डिग्री के एंगल पर घूमता है। हमारा ब्रह्मांड गोल है, तो इसलिए हमेशा घड़ी आप गोल या ओवल शेप में ही लगाएं, इसके अलावा कोई भी शेप ना लगाएँ। अक्सर लोग घड़ी को आगे या पीछे करके रखते हैं कि घड़ी पीछे चल रही है या घड़ी आगे चल रही है, या कुछ लोगों की घड़ियाँ रुक रुक कर भी चलती हैं, फोकस नहीं करते हैं घड़ी के ऊपर। ठीक है, टाइम तो दे रही है ना, कोई बात नहीं, दस मिनट पीछे ही सही, हम अपनी कैलकुलेशन कर लेंगे। क्या आप जानते हैं अगर आपकी घड़ी समय से पीछे चल रही है तो आपका अपना कार्य भी समय लेकर पूर्ण होगा, कोई भी कार्य आपका समय पर पूर्ण नहीं होगा और ये परिवार के सभी सदस्यों पे लागू होगा। पढ़ने वाले बच्चे समय पर अपनी एजुकेशन नहीं कर पाएंगे, जिनकी मैरिड विवाह करना है उनका समय पर विवाह नहीं होगा, नौकरी समय पर नहीं मिलेगी, बहुत स्ट्रगल करने के बाद मिलेगी। तो इसलिए ध्यान रखिए, कभी भी घड़ी समय से पीछे नहीं चलनी चाहिए या घड़ी रुक रुक कर नहीं चलनी चाहिए। अगर घड़ी रुक रुक कर चलेगी तो आपके कार्य भी रुक रुक कर ही पूर्ण होंगे। आप घड़ी को एक या दो मिनट आगे कर सकते हैं, उसको उसको करने से आपको किसी भी प्रकार का कोई नुकसान नहीं रहेगा। ये भी ध्यान रखिए कि बहुत से लोग अपने घर में दो तीन घड़ियाँ रखते हैं, स्पेयर घड़ियाँ रख लेते हैं और वो घड़ियाँ बंद होती हैं, किसी के बेड में, किसी की अलमारी में, किसी के स्टोर रूम में रखी होती है कि हाँ ये घड़ी जब ख़राब होगी तब हम उसे चेंज कर लेंगे। ध्यान रखिए, आपके घर में कभी भी घड़ी बंद नहीं होनी चाहिए। अगर आप घड़ी को स्पेयर रख रहे हैं तो उसमें सेल डालकर सही समय का मिलान कर कर रखिए, क्योंकि समय कभी भी रोकना नहीं चाहिए। अगर आपके घर में बंद घड़ियां हैं तो आप अपने समय को खुद रोक रहे हैं, आपका समय खुद रुक रहा है, तो इसलिए कभी भी बंद घड़ियाँ ना रखें। अगर आपको लगता है कि वो घड़ी आपके काम की नहीं है तो आप उसको किसी को दे सकते हैं, दूसरा व्यक्ति उसको इस्तेमाल कर सकता है। तो ध्यान रखिए, कभी भी बंद घड़ियाँ नहीं होनी चाहिए। घड़ियों में कभी भी फैमिली के लोगों की फ़ोटो नहीं होनी चाहिए। एक मैं आजकल नया ट्रेंड देख रही हूँ कि पूरा फैमिली ट्री होता है, उसके बीच में घड़ी होती है। ऐसा नहीं लगाना चाहिए। इस तरह की घड़ी भी परिवार के लिए अच्छी नहीं होती है। हमेशा आपस में अंडरस्टैंडिंग ख़राब रहती है और सभी लोगों के जीवन में परेशानियाँ आती हैं। तो ध्यान रखिए, आपको घड़ी किस शेप की लगानी है, किस तरह की लगानी है और बंद घड़ियाँ बिल्कुल भी नहीं लगानी है। साउथ की डायरेक्शन में आप घड़ी नहीं लगाएंगे। उम्मीद करती हूँ ये जानकारी आपके लिए बहुत ही लाभकारी साबित होगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करें, जिससे उन्हें भी पता लगे कि घड़ी को हमें किस डायरेक्शन में लगाना है और किस तरीके से घड़ी का प्रयोग करना है। अगर आपका कोई प्रश्न है तो वीडियो के ही कमेंट में लिखकर पूछ सकते हैं। जय माता दी, आपका दिन शुभ हो।